नमस्कार, आरती न्यूज में स्वागत है। इस वक्त हम पहुंच चुके हैं Pawan Singh के मौसी के ये द्वार है और यहाँ पर देखिए मौस ये मौसी का आज बारात जा रहा है।
तो नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं सभी मेरे दोस्त ठीक होंगे। तो मैं आपका दोस्त विशाल, स्वागत है हमारे चैनल Bhojpuriya Jahan में। आज के इस वीडियो में आप लोग को बताने वाले हैं कि Pawan Singh के मौसी के बारात में कुछ लोग पहुंचे हैं, उन्हीं लोगों के बारे में आपको जानकारी बताने वाले हैं। आप लोगों से रिक्वेस्ट है वीडियो को अंत तक देख लीजिएगा, मज़ा आ जाएगा। और चैनल को सब्सक्राइब अगर नहीं किए होंगे तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। चलिए शुरुआत करते हैं आज की वीडियो। आप लोगों को बता दें कि बहुत सारे ऐसे न्यूज़ रिपोर्टर हैं कि कुछ ऐसे ऐसे काम कर जाते हैं जिसका चर्चा पूरा भोजपुरी इंडस्ट्री में चलने लगता है। जैसे कुछ दिन पहले का बात किया जाए तो एक Khesari lal Yadav के पिताजी यानी कि मंगरू यादव जी का एक इंटरव्यू हुआ था। उस इंटरव्यू को लेने वाला कौन था तो के सबसे जाने माने रिपोर्टर जिनका नाम है मनीष और उनका चैनल है आरती न्यूज। सभी लोग जानते होंगे आरती न्यूज वाले का। तो वो क्या किए थे कि Khesari lal Yadav जी का पिताजी का इंटरव्यू लेने गए थे और वहां पर बोल दिए थे मिस्टेक में कि मैं खेसारी जी का पिता हूं। मतलब वो बंदा कभी भी कुछ भी उल्टा बोल सकता है। तो उस बात को लेकर कुछ Pawan Singh के यूट्यूबर हैं Khesari lal Yadav को काफी ट्रोल किए थे, उनके पिताजी को भी टारगेट किए थे। तो वैसा ही घटना अब Pawan Singh के साथ भी वही न्यूज रिपोर्टर कर दिया है। आप लोगों को बता दें कि Pawan Singh के मौसी के बारात यहां तक वो ले जाने की बात कर रहा है। आप लोगों को विश्वास नहीं है तो आप लोगों ने तो सुना ही होगा फर्स्ट में उसका वॉइस, और अगर अभी भी विश्वास नहीं है तो थोड़ा सा ये वीडियो देख लीजिए।
इस वक्त हम पहुंच चुके हैं Pawan Singh के मौसी के ये द्वार है और यहाँ पर देखिए मौस ये मौसी का आज बारात जा रहा है।
देख रहे हैं ना क्या बोल रहा है भाई। तो यही बात है भाई कि ये कुछ भी बोल सकता है। Pawan Singh के मौसी के बेटे के बारात में पहुंचा है और बोल रहा है कि यहाँ देखिए मैं Pawan Singh के मौसी के द्वार पे आ गया हूँ, ये Pawan Singh के मौसी का द्वार है और आज Pawan Singh के मौसी का बारात है। <laughs> मतलब क्या बताया जाए, ये कुछ भी बोल देता है। और इसी के बात को लेकर ट्रोल कर रहे थे लोग Khesari lal Yadav के। अब करो ट्रोल करो, Pawan Singh के मौसी के बारात ले जाता ही, करो लोग ट्रोल।
ये ना भइल रहल कहत जे अभी ले काहे ना भइल।
देखिए यहाँ पर ये भोजपुरी इंडस्ट्री है और भोजपुरी इंडस्ट्री में कुछ ऐसे ऐसे नमूने ऐसे ऐसे कांड करते रहते हैं, तो इस पर मज़ा नहीं लेना चाहिए, क्योंकि जब हम लोग मज़ा लेने लगेंगे तो आप लोगों का जो मज़ा है वो सज़ा में बदल जाएगा। तो चलिए अभी के लिए बस इतना ही। आप लोग बारात जाने का तैयारी तो नहीं ना किए थे? खेसारी भैया नहीं गए हैं, खेसारी भैया थोड़ी अब बारात में जाएंगे। खेसारी भैया पास उतना टाइम है, अपने गाने में व्यस्त है। अभी जाकर जून में गाने को प्यार दीजिए, एकदम गर्दा उड़ाया है, और एक एक रील उस गाने पर जरूर बनाइए। चलिए मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद।